आज हम लोग बनाएँगे ऑनियन चिली पराठा, जिसे आप प्याज हरी मिर्ची पराठा भी बोल सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और जितना ज़्यादा टेस्टी है, उतना ही बनाना बहुत ही सिंपल है। चलिए इसे बनाते हैं। ऑनियन चिली पराठा बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग डो तैयार करेंगे। डो तैयार करने के लिए एक बड़ा प्लेट ले। प्लेट में ही ये कम से कम दो छोटे प्लेट के करीब आटा है, ये गेहूँ का आटा है, इसे डालें। इसमें ही एक प्लेट के करीब मैदा डालें। आप चाहे तो ज़्यादा या कम भी डाल सकते हैं, लेकिन टू इस टू वन इसका जो रेशो है वो होना चाहिए। आटा डालने के बाद में इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर ले। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। उसके बाद में इसमें ही आप चाहे तो नमक डाल सकते हैं। मैं स्किप कर रही हूँ, मैं नमक नहीं डाल रही हूँ, आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं। उसके बाद में इसमें ही थोड़े थोड़े पानी डाल के इसकी एक डो तैयार कर लेना है। जैसे नॉर्मली हम लोग रोटी बनाने के लिए डो तैयार करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से डो तैयार करना है। ये देखिए हमारी जो डो है वो तैयार हो गई है। इस डो को कम से कम 10 से 15 मिनट के लिए ढक कर रखें। जब तक कि हमारी जो डो है वो रेस्ट हो रही है, तब तक हम लोग एक स्टफिंग तैयार कर लेंगे। स्टफिंग तैयार करने के लिए ये मैं कुछ हरी मिर्ची ली हूँ, बारीक कटी हुई। आप अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं तो हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। इसमें ही हम लोग बारीक कटी हुई प्याज लिए हैं। ये देखिए प्याज को हम इस तरह से एकदम बारीक काट लिए हैं, बड़े बारीक काटे हैं। और इसमें ही हरी धनिया लिए हैं, हरी धनिया को भी हम अच्छी तरह से बारीक काट लिए हैं। फिर से एक बड़ा प्लेट ले, प्लेट में ही हरी मिर्ची डाले, इसमें ही प्याज डाले हम लोग जो काट कर रखे हैं, इसमें ही हरी धनिया डाले और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए इस तरह से मिक्स करना है। प्याज, हरी मिर्ची और हरी धनिया को मिक्स करने के बाद में इसमें ही लाल मिर्च पाउडर डाले, थोड़ा सा डाले क्योंकि हम पहले ही हरी मिर्ची डाले हैं तो इस वक्त लाल मिर्ची पाउडर कम डाले। इसमें ही हल्दी पाउडर डाले, हाफ टेबल स्पून से भी कम। इसमें ही गरम मसाला डालें और ये एवरेस्ट का चिकन मसाला है, आप चाहे तो इसे स्किप कर सकते हैं। आप इसके जगह चाट मसाला डाल सकते हैं, आमचूर पाउडर डाल सकते हैं, या फिर आपके पास में जो भी मसाला है वो डाल सकते हैं। अगर आपके पास में कोई मसाला नहीं है तो स्किप कर सकते हैं। इसमें ही थोड़ा सा नींबू का रस डालें, हल्का सा खट्टा लगने के लिए। मेरे पास में ये जो चिकन मसाला रखी हुई थी तो मैं ये डाल रही हूँ, आप चाहे तो इसे पूरी तरह से स्किप कर सकते हैं। ये मसाला डालें और इन्हें अच्छी तरह से मिक्स करें। याद रखिए इस वक्त नमक बिल्कुल ना डालें। अगर आप नमक डालोगे तो क्या होगी, प्याज और हरी मिर्ची और धनिया से पानी छूटने लगेगी और आपकी जो स्टफिंग है ये बिल्कुल भी अच्छी नहीं बनेगी। इसलिए नमक हम सबसे लास्ट में डालेंगे। हमारी जो स्टफिंग है ये देखिए कितनी अच्छी तरह से तैयार हुई है। हम अच्छी तरह से इन्हें मिक्स कर लिए हैं। स्टफिंग को बाजू में रखें। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। हमारी जो डो है वो अच्छी तरह से रस्ट हो गई है। उसके बाद में इनको फिर से अच्छी तरह से, ये देखिए ये जो आटा है इसको अच्छी तरह से गूंथ ले। उसके बाद में इसमें ही आम के आकार की लोई ले। हम लोग आज दो तरीके से पराठा बनाना जानेंगे। सबसे पहले हम लोग जानते हैं दो परत वाली पराठा। दो परत वाली पराठा बनाने के लिए एक लोई ले, मतलब कि दो लोई लेना है, हमको दो पराठा बेलना है। सबसे पहले हम एक पराठा बेल लेंगे। एक पराठा बेलने के लिए लोई ले, लोई में थोड़ा सा तेल डाले और इन्हें बेल ले। जैसे हम लोग रोटी बेलते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से रोटी बेलना है। ये देखिए हमारी जो पहली रोटी है वो बेलकर हो गई है। इसी तरह से दूसरी रोटी भी बेल ले। आप चाहे तो बेलते वक्त तेल की जगह आटा के भी यूज कर सकते हैं, लेकिन हम लोग तेल का यूज कर रहे हैं। तेल का यूज करने से क्या होती है, ये बहुत ही आसानी से बेल जाती है, मतलब कि बेलकर होती है, क्योंकि इसमें मैदा है, इसलिए आप थोड़ा सा तेल लगाकर इन्हें अच्छी तरह से बेल लें। हमारी जो रोटी है, दो रोटी बेलकर हो गया है। उसके बाद में स्टफिंग लेंगे। स्टफिंग में हम लोग नमक डालने के थे, इसलिए अभी इस वक्त आप क्या करें, स्टफिंग में थोड़ा सा नमक डालें। आप अपने टेस्ट के अनुसार नमक डालें। नमक डालने के बाद में सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। ये देखिए इस तरह से मिक्स करना है। स्टफिंग को अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद में ये जो स्टफिंग हम लोग बनाए हैं उसे क्या करें, जो दूसरी हम लोग पराठा बेले हैं ना उसी में रखें। ये देखिए इस तरह से रखना है, मतलब कि अच्छी तरह से फैला कर रखें। ये देखिए इस तरह से रखना है। और जो फर्स्ट रोटी है ना, वो रोटी को क्या करना है, थोड़ा हल्का सा ज़्यादा बेलना है, मतलब कि थोड़ा हल्का सा बड़ा बेलना है। ये देखिए हम लोग स्टफिंग कितनी अच्छी तरह से रख दिए हैं। उसके बाद में ये हम लोग जो पहली रोटी बेले थे उसे इस दूसरी रोटी में ये देखिए इस तरह से रखें, जिसके ऊपर भी हम लोग स्टफिंग रखे हैं उसके ऊपर में इस तरह से कवर कर ले और इन्हें अच्छी तरह से हाथ से प्रेस करें उंगली की सहायता से। देखिए इस तरह से, ताकि सेकते वक्त कहीं से निकले ना। और इन्हें हल्का सा बेल ले। ये देखिए इस तरह से। ये बेलने से क्या होता है, आपकी जो स्टफिंग और रोटी अच्छी तरह से एक मेक को चिपक जाती है। ये देखिए पराठे को हम हल्का सा बेल लिए हैं। उसके बाद में हम लोग इसको सेकेंगे। सेकने के लिए मैं सबसे पहले ही तवा गर्म करने रख दी थी। तवा अच्छी तरह से गर्म हो गया है। इसमें ही पराठा को डाले और इन्हें कम से कम एक मिनट इसी तरह से पका ले। उसके बाद में इसमें ही थोड़ा सा तेल डाले। ये देखिए आजू बाजू में डालना है ताकि हमारे जो पराठा है वो अच्छी तरह से सीखे। और पराठे में वैसे भी नॉर्मली तेल डालते हैं, तेल डाल डाल कर इन्हें सेकते हैं। थोड़ा सा तेल डाले, उसके बाद में इन्हें पलटा ले और इसी तरह से पलटा पलटा कर इन्हें अच्छी तरह से प्रेस करते हुए लो मीडियम गैस में कम से कम दो से तीन मिनट इन्हें अच्छी तरह से सेक ले। ये देखिए इस तरह से सेकना है, जैसे नॉर्मली हम लोग पराठा सेकते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से तेल डाल डाल कर इन्हें सेकना है। ये देखिए हमारी जो पराठा है कितनी अच्छी तरह से सेक कर हो गया है, इन्हें निकाल ले। उसके बाद में हम लोग दूसरे तरीके से पराठा बनाना जानेंगे। उसके लिए क्या करें, एक बड़ा लोई ले, मतलब कि जैसे नॉर्मली हम लोग रोटी बनाने के लिए लोई लेते हैं ना, उससे थोड़ा सा ज़्यादा और मोटा, मतलब कि बड़ा लेना है। ये देखिए इस तरह से लोई ले, लोई में थोड़ा सा तेल लगा ले, आप चाहे तो आटा भी लगा सकते हैं। और इन्हें हल्का मोटा बेलना है। ये देखिए इस तरह से बेलना है, मतलब कि इस तरह से मोटा होना चाहिए इसकी परत। ये देखिए हमारी जो रोटी है वो अच्छी तरह से बेल कर हो गया है। उसके बाद में हम लोग जो स्टफिंग बनाए थे ना, वो स्टफिंग को ये देखिए इस तरह से रखे और इन्हें फैला लें। ये देखिए इस तरह से फैलाना है, मतलब पूरी रोटी पर इन्हें ये जो स्टफिंग है इसे फैला ले। स्टफिंग को फैलाने के बाद में इन्हें ये देखिए इस तरह से फोल्ड करते जाए, जैसे हम लोग रोटी रोल बनाने के लिए कैसे फोल्ड करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से फोल्ड करना है। ये देखिए इस तरह से आप अच्छी तरह से फोल्ड कर ले। फोल्ड करने के बाद में इससे सांप की तरह मोड़ना है, जैसे सांप कैसे मोड़ कर मतलब कि गुंडली मार कर रहती है, बिल्कुल उसी तरह से गुंडली मारना है। ये देखिए इस तरह से लास्ट के जो पोर्शन है ना उसे बीच में इस तरह से दबा ले। उसके बाद में इन्हें हाथ से अच्छी तरह से प्रेस कर ले। याद रखें इन्हें पहले हाथ से प्रेस करें, बेलना से ना करें, नहीं तो क्या होगी ये जो पराठा है ये फटने लगेगी। हाथ से अच्छी तरह से प्रेस करने के बाद में इन्हें हल्के हाथ से बेलना से बेले। ये थोड़ा सा इधर उधर से फटेंगे लेकिन कोई बात नहीं, सेकते वक्त ये अपना जो आकार है वो ले लेगी, इसलिए इस वक्त थोड़ा सा भी फटे तो भी चिंता मत करिए। इन्हें इसी तरह से बेल ले। देखिए इस तरह से बेलना है, बहुत ज़्यादा नहीं बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। अगर आप बहुत ज़्यादा पतला करोगे तो आपकी जो स्टफिंग है वो बाहर निकल जाएगी। ये देखिए हमारी जो पराठा है वो बेल कर हो गया है। उसके बाद में हम लोग सेकेंगे। हमारी जो तवा है वो पहले से ही गर्म है क्योंकि हम लोग पहले ही पराठा सेके हैं। गर्म तवा में पराठा को रखें और इन्हें इसी तरह से थोड़ा हल्का सा तेल डालते हुए अच्छी तरह से सेक ले। इनके आजू बाजू में भी तेल डाले ताकि आजू बाजू का जो पोर्शन है वो भी अच्छी तरह से पके, इसलिए इन्हें क्या करें अच्छी तरह से तेल डाल डालकर सरोते की सहायता से प्रेस करते हुए इन्हें लो मीडियम गैस में कम से कम तीन से चार मिनट अच्छी तरह से पका ले। ये देखिए हमारे जो पराठा है वो सेक कर हो गया है। इन्हें निकाल ले और गर्मा गर्म ही आप सब्जी के साथ में, सॉस के साथ में या चटनी के साथ में खाने के लिए सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। इस तरह से ऑनियन चिली पराठा बनाएं और खाएं। और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरी रेसिपी को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।